पिछले सीजन में भी HARDIK PANDYA की कैप्टनसी में ROHIT SHARMA खेले हैं और खुशी खुशी खेले हैं। धोनी वहां नहीं रुके, धोनी अंदर चले गए। क्या ये धोनी का चिन्नास्वामी में लास्ट मैच था? क्या वो हार्ट ब्रोकन थे? जसप्रीत बुमराह अगर 20 साल पहले पैदा हुए होते ना, तो पहली कोचिंग क्लास से उनको बाहर निकाल दिया जाता।
पहली कोचिंग क्लास से उनको बाहर निकाल दिया।
कोई देश एज अ कंट्री क्या कर रहा है उसको जानने के लिए उसकी CRICKET का हाल देख लो, और उस देश की CRICKET किस स्थिति में है ये पता करने के लिए देश का हाल देख लो। अगर वो उस इंसान को लगता है कि मुझे नहीं खेलना है तो वो अभी अपना फोन उठाएंगे, एक फोटो डालेंगे और लिखेंगे पिछला IPL मेरा लास्ट था, thank you very much.
पिछला IPL मेरा लास्ट था, thank you very
And let's face it, Pakistan बहुत सेफ मुल्क नहीं है।
धोनी ने वहां पे किसी भी RCB प्लेयर के साथ हाथ नहीं मिलाया था, बट ऐसा क्यों हुआ कि मैच समाप्त होते ही धोनी वापस चले गए ड्रेसिंग रूम में?
इंटरव्यू खत्म, there is no comparison.
Bharat semifinal जा रहा है, भारत सेमीफाइनल जा रहा है, भारत सेमीफाइनल जा रहा है। अब देखो, मैंने ये बोली लाइंस, आपको इतना मज़ा नहीं आया होगा, तो हमारे साथ वही आइकॉनिक शख्स हैं जिन्होंने ये आइकॉनिक लाइंस बोली थी, लेजेंडरी कमेंट्री करी थी। आपको याद होगा ओलंपिक्स के समय पे जब हॉकी टीम, हमारी भारतीय टीम सेमीफाइनल में पहुंची थी। SUNIL TANEJA जी, सर बहुत बहुत स्वागत है आपका Sportsyaari पे, और थैंक यू सो मच आपने Sportsyaari के लिए आज वक्त निकाला sir.
Thank you so much.
सबसे पहले तो यही बात करूंगा आपसे, क्योंकि सब जानना चाहते हैं ये चीज़ कि आपका करियर बहुत लंबा करियर रहा, एंड जिस तरह से आपने शुरुआत करी, हमने देखा भी था कि वो ड्रीम जॉब कॉन्टेस्ट रहा था, एंड उसके बाद काफ़ी सारा स्ट्रगल, तो पूरा स्ट्रगल किस तरह से रहा आपका अब तक?
ड्रीम जॉब से अब तक I will say dreams come true, क्योंकि जैसे आप लोगों का सपना है, आप लोग सपना जी रहे हैं, स्पोर्ट्स एंकर हैं, और अब तो सपने पूरे करने के लिए हमारे पास माध्यम है। अगर किसी को किसी स्पोर्ट्स चैनल में, न्यूज़ में बाय चांस जॉब नहीं मिलती तो हर कोई खुद का यूट्यूब चैनल बना सकता है, अपना इंस्टा पेज बना के, चलिए कमर्शियल होगा बाद में होगा, लेकिन कम से कम आप उस सपने को जी सकते हो, फुल टाइम नहीं तो पार्ट टाइम। जब मैंने सपना देखा था तो इंटरनेट चलाने के लिए हमें साइबर कैफ़े जाना, जाना पड़ता था। वो ड्रीम जॉब हर्षा की खोज आ, में पार्टिसिपेट करने के लिए किस नंबर पे डायल करके ऑडिशन देना है, वो नंबर ढूंढने के लिए साइबर कैफ़े जाके दस रुपये दे के वेबसाइट खोल के वहाँ से नंबर लेना पड़ता था। आ, मीडिया नया नया तब इंडिया में चल रहा था, स्मार्टफोन तो थे ही नहीं, मोबाइल फ़ोन बहुत बड़ी लग्जरी मानी जाती थी। I am talking about two thousand three and four. तो तब से लेके अब तक I will just say कि I am blessed, ईश्वर की कृपा है, प्रभु की कृपा है कि जो कुछ करना चाहता था लाइफ में उसका थोड़ा थोड़ा हिस्सा चल रहा है। एज अ कमेंटेटर जितने स्पोर्ट्स कॉल करने के बारे में कभी सोचा था, उससे मतलब सपना तो उस टाइम सिर्फ CRICKET कमेंटेटर बनने का था। I am talking about जब देश में कबड्डी और हॉकी इतने ज़्यादा नहीं देखे जाते थे। तो CRICKET एक चीज़ है, उसमें आप बीस या 25 स्पोर्ट्स और जोड़ दीजिए। तो जर्नी बड़ी अच्छी रही है, सुखद रही है, ईश्वर की कृपा है। स्ट्रगल्स रही हैं, वो हर किसी के लाइफ में होती है, but I feel blessed, I feel lucky.
Cricket की बात होती है तो IPL की बात तो होती होती है, और IPL का बाजार अभी ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा गर्म हो रखा है क्योंकि मेगा ऑक्शन की बात हो रही है, और मेगा ऑक्शन की बात होती है तो मुंबई इंडियंस की बात क्यों ना हो, क्योंकि मुंबई इंडियंस किस किस को रिटेन करेगी पूरा हिंदुस्तान जानना चाहता है ये।
करेक्ट,
उनके पास ROHIT SHARMA है, उनके पास जसप्रीत बुमराह है, HARDIK PANDYA है, सूर्य कुमार यादव है। अब सूर्या है इंडिया का T20 कप्तान, HARDIK PANDYA हालांकि नेक्स्ट इन लाइन था इंडिया का कैप्टन बनने का, बट HARDIK PANDYA कैप्टन नहीं बने, सूर्य कुमार यादव कैप्टन बने।
हम्म, करेक्ट।
अब बड़ा सवाल यह आता है कि मुंबई इंडियंस अगर आती है और अगर आप इन केस चारों रिटेन करने की कोशिश भी करते हो तो आपके लिए बड़ा मुश्किल है कि कौन किसकी कप्तानी के अंडर खेलेगा, कि सूर्या की कप्तानी के अंडर हार्दिक कैसे खेलेगा या हार्दिक जो पहले कैप्टन था वो क्यों खेलेगा। तो अकॉर्डिंग टू you कि मुंबई इंडियंस के लिए बेस्ट सॉल्यूशन क्या है कि किन किन को वो रिटेन कर ले?
मुझे जब भी ये इस तरह की दुविधा वाले चीज़ें आती है ना, चाहे पर्सनल लाइफ में, चाहे आप लोग ये गुगली थ्रो कर रहे हो, अब MI से मेरा लेना देना सिर्फ इतना है कि मैं उनके मैचेस की कमेंट्री करता हूँ <laughs> या उनके काफ़ी सारे टैलेंट स्काउट हैं जो मेरे मित्र हैं जिनके साथ काम किया है। पर जिस लेवल पे ये बात डिसाइड होगी वो बहुत बड़ा लेवल है। तो जब ऐसी दुविधा आती है तो मैं सोचता हूँ कि हमारे इतिहास में क्या हुआ, हमारे शास्त्रों में क्या लिखा हुआ है। बैठे-बैठे मेरे माइंड में अगेन महाभारत का, अ, उस स्मरण आया। जब महाभारत का युद्ध शुरू होने वाला था तो दोनों तरफ से ये था कि you know leader captain जिसकी आप बात करें वो कौन होगा। कौरवों ने उनके लिए आसान था कि भीष्म पितामह होंगे भाई, you know the goat warrior of India, goat warrior of Aryavrat. अब पांडवों की तरफ से सबसे बड़े पांडव युधिष्ठिर हैं, सर्वश्रेष्ठ भाला फेंकने, उस टाइम के जेवलिन थ्रोअर वो थे।
जेवलिन थ्रोअर वो थे।
फिर भीम आते हैं जिनके अंदर कहते हैं कि हजारों हाथियों का बल था। फिर अर्जुन आते हैं जो उस टाइम के सर्वश्रेष्ठ आर्चर थे। आज का कोई कोरियन उनके सामने ठहर नहीं पाएगा, कोरिया वाला। <laughs> नकुल और सहदेव की अपनी अपनी खूबियां थीं। भगवान कृष्ण ने कह दिया कि भाई मैं तो रहूंगा मार्गदर्शक मंडल में, मैं हथियार नहीं उठाऊंगा। तो उन्होंने इतने बड़े बड़े सेनानी होते हुए उन्होंने अपना कैप्टन किसे बनाया? धृष्टद्युम्न को, जो द्रौपदी के भाई थे, जो वॉरियर थे लेकिन गोटेड वॉरियर्स में उनकी गणना नहीं होती थी। तो युधिष्ठिर जो धर्मराज थे, you know, जिनकी जबान से निकला एक एक शब्द सत्य होता था, वो उनकी कैप्टनसी में खेले। अ, भीम जो अपनी एक गदा से you know पूरी की पूरी बिल्डिंग को चकनाचूर कर सकते थे, अर्जुन जो एक बाण से किसी को, वो सब उनकी कैप्टनसी में खेले। तो वहां उनके लिए ये जरूरी नहीं था कि हमारा कैप्टन कौन है। वहां मुझे लगता है कि उनकी टीम के लिए ये जरूरी था। हालांकि बड़ा इररेलेवेंट एग्जाम्पल है, बट गोल एक है कि हमें वो, वो, वो प्रतियोगिता जीतनी है, वो इवेंट जीतना है, वो युद्ध जीतना है।
कि गोल एक है,
मुझे लगता है कि MI की टीम को जो आपने और मैंने इतने सालों में फॉलो किया है, वो टीम है गोल ओरिएंटेड।
नो डाउट।
पिछले सीजन में भी HARDIK PANDYA की कैप्टनसी में ROHIT SHARMA खेले हैं और खुशी-खुशी खेले हैं। ऐसा कुछ एविडेंट था नहीं कि कोई नाखुशी है। तो ये गोल ओरिएंटेड टीम है।
और दूसरी टीम देख लो यार, एक और गोटी टीम, वहाँ एमएसडी भी तो किसी और के अंडर खेल के आए हैं, क्योंकि आप गोल ओरिएंटेड टीम हो, वहाँ ट्रांजिशन हो गया, यहाँ भी ट्रांजिशन हो गया।
उसी दौरान अगर आप देखें, क्योंकि आपने पूरा IPL कमेंट्री आपको पता ही होगा, हर जगह हार्दिक जहाँ जहाँ जा रहे थे बू हो रहे थे, हर जगह बू हो रहे थे, हार्दिक जा रहे थे।
यार हमारे फैंस ना बड़े इमोशनल हैं।
और परफॉर्मेंस अब देखिए, ऑब्वियसली आपको कप्तानी मिली है नहीं, मुंबई जैसी फ्रेंचाइजी का बैगेज है, ROHIT SHARMA को आपने रिप्लेस किया है, वो हर मैच में आप जा रहे हैं, वो आपको बताया जा रहा है कि भाई आपने उस ROHIT SHARMA को हटाया है, गलत जो भी है, फैंस अपना जो भी इमोशन दिखा रहे थे वो
हम्म हम्म
हाँ जी।
किया जा रहा था। और यही बात हो रही थी शायद टीम में यूनिटी नहीं है, जो आप बात कर रहे हैं महाभारत के टाइम पे यूनिटी थी कि धृष्टद्युम्न बन गए वहां पर, शायद यहाँ पर हार्दिक आए तो
स्टेडियम में बैठे हमारे क्यूट फैंस को ये नहीं पता कि ड्रेसिंग रूम में क्या हो रहा है।
क्यूट फैंस।
हम बड़े क्यूट हैं, हम इमोशनल हैं। मैंने भी लाइनों में लग के बीस रुपए ज्यादा दे के टिकट लेके test India New Zealand test match Mohali में देखा है। वो लाइन बहुत लंबी नहीं थी, मेरा दोस्त पीछे खड़ा था, बोले यार चालीस की पचास में दे रहा है हमारा भाई, मैं क्या दे दे यार, you know दस मिनट सेव करते हैं, अंदर जाके एक ओवर एक्स्ट्रा देख लेंगे। तो हम सारे लोग क्यूट हैं CRICKET को लेके। घर से ट्यूशन के लिए निकलते थे, मैथ्स की ट्यूशन वैसे ही किसी को पढ़ना पसंद नहीं था, तो छोटे शहरों में जो टीवी की दुकानें होती थी उसके बाहर खड़े होके वो शारजा में हो रहा इंडिया पाकिस्तान मैच देखते थे। सचिन आउट तो बड़ी भारी मन से ट्यूशन जाते थे, वहां मैथ्स के टीचर कह रहे छोड़ो यार मैच ही देखते हैं।
हाँ।
तो हम उस देश के वासी हैं, you know हम CRICKET को लेके बड़े इमोशनल हो जाते हैं। खुद बैट पकड़ा हो ना हो, मेरे मेरे जैसे इंसान ने यार सचिन को ना फ्रंट फुट फुट पे थोड़ा कम आना चाहिए, बैक फुट का नो जो पुल करते हैं वो ठीक नहीं करते हैं। तो ये हमारा प्यार है, मजा आता है, हमारा प्यार है, हम बड़े प्यारे और क्यूट लोग हैं। अब वही cut to T twenty world cup final, वहां कैप्टन कौन था?
ROHIT SHARMA
ROHIT SHARMA,
उसके बाद हार्दिक की आंखों में आंसू थे क्या?
बिल्कुल बहुत अच्छा परफॉर्म,
हार्दिक ने कैसा परफॉर्म किया वहां पे? अब जब हार्दिक जाएगा MI के, अगर उनको आप रिटेन करते हो और आप ट्रॉफी जीतते हो या मैच जीतते हो, क्या उनको बू करना चाहिए?
बिल्कुल नहीं करना वो तब भी नहीं करना चाहिए था जब हटाया।
बिल्कुल भी नहीं।
एग्जैक्टली। मेरा ऐसा मानना है कि बहुत ज्यादा प्यार, बहुत ज्यादा दुत्कार, दोनों को छोड़ के बीच में आना चाहिए।
हम्म।
भाई MI is a business house और वो अपने टीम को एक कॉर्पोरेट यूनिट की तरह चलाते हैं, बहुत अच्छे से चलाते हैं। जितने उनके प्लेयर होते हैं उससे ज्यादा उनका स्काउटिंग स्टाफ है। कहां कहां नहीं जाते उनके स्काउट, लेजेंड्स बड़े बड़े दिग्गज उनके स्काउट हैं। वो बहुत सीरियसली, मतलब मिसिज अंबानी, आकाश अंबानी, अनंत अंबानी, इतने बड़े बिजनेस एम्पायर के बीच में से इतनी उनका बिजनेस एंगल लो तो इतना सा है वो MI उन, उनके लिए, उसमें आके ऑब्जेक्टिवली वो इन्वॉल्व होते हैं।
सही बात है।
वो खुद जा जाके टीम की ट्रेनिंग देखते हैं, जो फैसिलिटीज, जो इक्विपमेंट, जो सॉफ्टवेयर एक IPL के LIVE मैच में ब्रॉडकास्टर यूज करता है वो उनकी ट्रेनिंग में यूज होता है। वही हॉकआई, वही डीआरएस, वो महंगे महंगे सॉफ्टवेयर वो अपनी ट्रेनिंग में यूज करवाते हैं, सेम कंडीशंस अपने प्लेयर को देते हैं। Look at their level of involvement.
सही बात।
तो यार उनको अपने फैसले लेने दीजिए, उन्हें मालूम है वो क्या फैसला ले रहे हैं। उन्होंने अगर अब let's be very practical, Rohit के अंदर कितने साल की कंपेटिटिव CRICKET बाकी है और हार्दिक के अंदर कितनी और सूर्या के अंदर कितनी। अब उन्होंने कुछ फैसला लिया है तो उसको सपोर्ट करने दीजिए।
हाँ जी,
आपने आज एक बीज बो दिया और सोचे कि दो दिन बाद मैं आम के फल खाऊंगा, ऐसा नहीं होगा।
पॉसिबल नहीं है।
हो सकता है कि वो अचानक से एक्स्ट्रा कुछ खाद डल जाए। अब T20 WORLD CUP में जीत मिली, हार्दिक का कॉन्फिडेंस वापस आया, and you very rightly said आप रोहित को रिप्लेस कर रहे हो, आसान नहीं होता है, पूरे डायनेमिक्स बदल जाते हैं, पूरा माहौल बदल जाता है। बट अगर रोहित को समस्या नहीं है यार, तो हम भी समस्या ना पैदा करें तो ज़्यादा अच्छा होगा।
सर एक और चीज़ है कि नेशन वांट्स टू नो, मतलब ऑब्वियसली मुंबई इंडियंस की रिटेंशन को लेके तो बात हो गई आपसे, एक चीज़ जो सब जानना चाहते हैं, Royal Challengers Bengaluru versus Chennai Super Kings, आपको हम फ्लैशबैक भी याद दिला रहे थे थोड़ी देर पहले कि क्या हुआ था उस मैच के अंदर जब पांच गेंदों पे ग्यारह रन चाहिए थे और वो नहीं बन पाए थे और आरसीबी प्लेऑफ्स के अंदर चली गई थी।
हम्म। हाँ।
एंड उसके बाद एक बहुत बड़ा मोमेंट हुआ था, अब वो भी मैं आपको फ्लैशबैक देता हूँ क्या हुआ था एग्जैक्टली, क्योंकि आप तो कमेंट्री बॉक्स में थे। तो हुआ क्या था कि वहाँ पे MS DHONI थोड़ी देर मैदान पे रुके, फिर उसके बाद वो चले गए। उन्होंने आरसीबी के किसी भी प्लेयर से हाथ नहीं मिलाया, वो मिले नहीं, कंग्रेचुलेट नहीं किया वहाँ पे वो, क्योंकि होता है ऑब्वियसली कि जब मैच समाप्त होता है तो सारे प्लेयर्स मिलते हैं आपस में, पर धोनी वापस चुपचाप ड्रेसिंग रूम में चले गए। तो ऐसा क्यों हुआ कि धोनी ने वहाँ पे किसी भी आरसीबी प्लेयर के साथ हाथ नहीं मिलाया था, बल्कि VIRAT KOHLI बाद में ड्रेसिंग रूम में गए थे MS DHONI से मिलने खुद, जो सामने आया था। बट ऐसा क्यों हुआ कि मैच समाप्त होते ही धोनी वापस चले गए ड्रेसिंग रूम में एकदम से?
दो चीज़ें हैं। First things first, I think I I was very happy for Yash Dayal उस टाइम पे। एक सीज़न पहले दुनिया उनके खून की प्यासी हो गई थी, ठीक है, उसने हमें रिंकू सिंह जैसा एक बहुत बड़ा सुपरस्टार दे दिया कि यार ये बंदा फिनिशर है। उसके बाद उनको you know हमने इंडिया की टीम में भी देखा है, और उस मैच के कई मैच तक यश दयाल खेल नहीं पाए थे, वो सिवियर डिप्रेशन में थे जो हमने सुना पड़ा, फिजिकली भी चैलेंज आ गए थे, क्योंकि जब आपका दिमाग ठीक नहीं तो शरीर ठीक नहीं रहेगा।
वेट लॉस काफी हो गया था।
बट उसी सीजन में वो वापस आए, ये उनकी रिडेम्पशन का मौका था। और आप एमएसडी को बॉलिंग कर रहे हो और दस में से नब-, नौ बार, साढ़े नौ बार आपको लगेगा कि सीएसके मैच जीत जाएगी। चलो वो किस्मत भी थी कि गीली गेंद बाहर गई, नई सूखी गेंद आई और उन्होंने मैच जीत लिया, पर वो यश दयाल की रिडेम्पशन का मैच था। अब धोनी की चीज़ के दो एंगल हैं, एक वो जो आपने सुना, आपने पढ़ा या मैंने देखा, मैं भी चूंकि स्टूडियो में कमेंट्री कर रहा था, आपने भी टीवी में देखा, टीवी हमको एक तस्वीर दिखाएगा। दूसरा एंगल वो है जो हमें नहीं पता चलता, जो सिर्फ कयास लग सकते हैं। इवन जो टीवी ने दिखाया भी है वो भी बहुत सारे कयास हैं कि धोनी वहां नहीं रुके, धोनी अंदर चले गए। अब उसके कितने एंगल आप ढूंढ सकते हो, सिर्फ सिर्फ कयास लग सकते हैं कि क्या ये धोनी का चिन्नास्वामी में लास्ट मैच था, क्या वो हार्ट ब्रोकन थे, कई एंड ऑफ द डे वो भी एक इंसान है जो, जैसे मैंने पहले कहा था, बहुत ज़्यादा प्यार और बहुत ज़्यादा दुत्कार के बीच का रास्ता हमें चल निकालना पड़ेगा। मैच होता है ईडन गार्डन्स में, मैच होता है वानखेड़े में, पूरा आपको सरसों का खेत दिखाई देगा पेविलियन में, पीली पीली जर्सी, पीली, वो प्यार है, वो दीजिए, प्लेयर डिजर्व करता है।
हाँ जी बिल्कुल।
बट इतना प्यार मत दो यार कि जब वो आपकी परफॉर्मेंस आपकी उम्मीद के अनुसार परफॉर्म ना कर पाए तो आप दुत्कारना शुरू कर दो। सीधा आसमान पे और सीधा जमीन पे मत किसी को आप लेके जाओ, प्लीज बीच में रखिए। प्लेयर को इज्जत दो, प्यार दो, वो डिजर्व करते हैं, बट ना हद से ज्यादा, यहाँ ना हद, मुझे लगता है हम ना हद से ज्यादा चले जाते हैं। मैं भी कुछ चीज ऐसी हुई है जो मुझे भी नहीं पता, मैं भी कयास लगा रहा हूँ, आप भी कयास लगा रहे हैं, RCB के लॉयल फैन तो बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा क्या कयास लगाएंगे, यार ये कैसा आदमी है, क्योंकि धोनी के बारे में मैंने नेगेटिव चीज़ें बहुत कम सुनी हैं कि उनका बिहेवियर अच्छा ना हो, वो कर्टियस ना हो। मैंने एकदम उलट सुना है। मेरी कभी पर्सनल मुलाकात नहीं हुई है तो मैं अपने ज़ाती तजुर्बे के हिसाब से नहीं बोल सकता, जिनसे मिला हूँ उनके बारे में बता सकता हूँ। धोनी के बारे में मैं एज अ थर्ड पर्सन बता सकता हूँ। क्रिकेटर्स की ज़बानी, मेरे जो को कमेंटेटर हैं या मेरे जो दोस्त हैं CRICKET में, वो जो धोनी से मिले हुए हैं, मेरे जो को कमेंटेटर हैं जो CRICKET नहीं खेले, उनकी ज़बानी बता सकता हूँ। Is a very courteous man, very very courteous man, very warm. उस इंसान ने इंडियन टीम से लेके IPL तक और आगे पीछे बहुत करियर बनाए हैं, तो let's give him the credit. वो सिचुएशन आई थिंक बहुत हमें ओवर एनालाइज नहीं करनी चाहिए। हमें एग्जैक्टली नहीं पता, शायद वो स्टेडियम में रुके हों, हमें कैमरा ने ना दिखाया हो। और उसके बाद अगर KOHLI उनसे मिलने जाते हैं ड्रेसिंग रूम में, तो ये धोनी का स्टेचर नहीं दिखाता कि अभी भी KOHLI के मन में इतना सम्मान है कि वो अपने सीनियर से जाके, अपने फॉर्मर कैप्टन से जाके मिल रहे हैं। तो अगर KOHLI उन्हें सम्मान दे रहे हैं तो KOHLI के फैंस को भी धोनी को सम्मान देना चाहिए। मतलब मुझे ऐसा लगता है हमें मीन मेक नहीं निकालनी चाहिए बातों की।
अच्छा, धोनी की बात हो रही है सर, तो ये भी नेशन वांट्स टू नो, क्या IPL 2025 MS Dhoni खेलेंगे, क्या वो खेल सकते हैं, क्या रिटेंशन उस तरीके से होगी? क्योंकि उनसे भी एक जगह पूछा गया था क्या माही आप खेलोगे, तो उन्होंने बोला था लेट्स सी कि क्या रिटेंशन पॉलिसी आती है, क्या रूल्स एंड रेगुलेशन आते हैं।
हम्म,
So what do you think, क्या आपको लग रहा है कि जैसी परफॉर्मेंस उन्होंने लास्ट सीजन दी है, बाय द वे परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं थी, हार्दिक को 3 छक्के लगातार मार दिए थे सीएसके वाले मैच में लास्ट ओवर में, तो डू यू थिंक कि स्टिल माही के डोलों में अभी भी वो दम है?
करेक्ट। यार दम है।
डोले की एक पिक्चर भी काफ़ी वायरल हो रही है, उन्होंने सोशल मीडिया पे आई है, क्या खेलेंगे अगला IPL?
दूसरी अच्छी बात यह है कि he is not a regular cricketer now, उनको सारा साल इंटरनेशनल नहीं खेलना, उनको डोमेस्टिक नहीं खेलना, तो IPL टू IPL के बीच के जो 8-9 महीने का गैप है उन्हें सिर्फ अपनी फिटनेस पे काम करना है। और IPL 15 के बाद, IPL 15 में हमने देखा वो आइस पैक लगा के ही उन्होंने पूरा निकाला, जैसे ही खत्म हुआ सर्जरी करवाई, फिर रांची गए और रास्ते में वो कैंडी क्रश खेल रहे थे, वो भी आपको फोटो याद होगी। तो सिर्फ बात है फिटनेस की, नंबर एक।
और मुझे लगता है कि दूसरी वाली बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनकी फिटनेस निर्धारित नहीं करेगी कि खेलें या ना खेलें, ये डिसाइड करेगा। उनका मन है तो वो खेलेंगे चाहे वो फिट ना हो, उनका मन नहीं है तो वो चाहे अपने करियर की बेस्ट फिटनेस पे बैठे हैं, अगर वो उस इंसान को लगता है कि मुझे नहीं खेलना है तो वो अभी अपना फ़ोन उठाएंगे, एक फ़ोटो डालेंगे और लिखेंगे पिछला IPL मेरा लास्ट था, thank you very much.
हाँ।
I am retired.
Unpredictability, बस कुछ भी, शायद ये भी ना लिखें, यही लिख देंगे thank you, उसके अपने आप मतलब निकालते।
उन्होंने वो लगाया था ना, मैं पल दो पल का शायर हूँ, याद है आपको?
He can do anything. जो मतलब जो इतने सालों में मैंने धोनी को देखा है, जब उनका करियर शुरू हुआ तो मेरा भी करियर शुरू हो रहा था एज एज अ कमेंटेटर, तो वो साथ साथ चला है।
हाँ।
अब थैंकफुली कमेंटेटर का थोड़ा सा लंबा होता है और मल्टी डिमेंशन होते हैं, but again jokes apart, Dhoni को इतने पिछले पंद्रह बीस साल में जो मैंने देखा है, मुझे लगता है कि वो दो इंसान हैं। एक वो जो खेल खिला रहा है, विकेट्स के पीछे रह के जो गेम बदलता है, वो दूसरों के लिए वो करते हैं।
हाँ।
दूसरा वो जो अपने लिए करते हैं, वो ऑस्ट्रेलिया का दौरा बीच में कहते हैं हो गया।
जब यंग VIRAT KOHLI को कैप्टनसी थमा दी थी।
तो बीच में ही छोड़ दी थी कप्तानी।
एंड आई होप जब फुल एंड फाइनल वो रिटायरमेंट जब भी लें, वो बैठें किसी के साथ, आपके साथ बैठें, मेरे साथ बैठें, किसी और के साथ बैठें, खुद ही चलो सिंगल कैमरा सेटअप लगा के अपना वीडियो शूट करके डाल दें, बताएं पूरे करियर में उन्होंने इतने बड़े बड़े सरप्राइज वाले डिसीजन क्यों लिए, but this is who Dhoni is.
Exactly.
So ये मेरी रीडिंग है धोनी के प्रति। और मेरा व्यू पूछ रहे हो, अब पूछ रहे हो वो खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे, अब कंफर्म न्यूज़ तो मेरे पास नहीं है, but as a fan I can hope वो खेलें। डॉलों में दम है, शरीर में दम है, वो आधी फिटनेस में भी मैच खेल लेंगे, बस उनके दिमाग में बत्ती नहीं जलनी चाहिए कि हो गया। जब उनके दिमाग की बत्ती जल गई कि बस CRICKET हो गया, तो वो छोड़ देंगे। हो सकता है ऑक्शन से दो दिन पहले की बात हो, बट एज अ फैन हम चाहते हैं कि वो खेलें, क्योंकि वो एक इंसान ऐसा है जिसको, जिनको चार बॉल्स वो खेलते हैं, पांच बॉल्स खेलते हैं,
और एक्चुअली लास्ट में आके डिफरेंस भी वही होता है जो धोनी ने उन चार बॉल या पांच बॉल पे किया होता है।
एग्जैक्टली।
करेक्ट,
अभी भी वो दम खम है।
पूरा दमखम है भाई,
तो मतलब आप चाहते हैं कि एक और बार थाला फॉर रीजन हो,
ज्यादा, एक से ज्यादा, एक से ज्यादा बार हो यार, क्यों नहीं,
एक से ज़्यादा बार हो तो फिर तो और अच्छी बात है।
करेक्ट।
पर एक और चीज़ है कि CRICKET के अंदर अभी बाय the way IPL तो ऑब्वियसली चर्चा में है, पर साथ में एक और चीज़ बड़ी चर्चा में है, पाकिस्तान CRICKET. जिस हिसाब से रिसेंटली हुआ कि पाकिस्तान वर्सेस बांग्लादेश, बांग्लादेश ने वाइट वॉश कर दिया, मतलब रावलपिंडी में जाके उनके घर में जाके दो शून्य से सीरीज समाप्त कर दी। बांग्लादेश की एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस थी। पर हम देख रहे हैं सर कि अगर आप बात कर लें ओडीआई वर्ल्ड कप, उससे पहले एशिया कप, फिर रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया सीरीज़, अब ये बांग्लादेश सीरीज़, लगातार पाकिस्तान CRICKET का वो डाउनफॉल दिख रहा है। क्या वो रीज़न क्या है? क्योंकि बहुत सारी खबरें ये भी आ रही है कि टीम में आपस में बन नहीं रही है, बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। तो पाकिस्तान CRICKET का डाउनफॉल क्या ये सबसे बड़ा डाउनफॉल है पाकिस्तान CRICKET के अंदर अब तक?
कह सकते हैं, क्योंकि जब मैंने CRICKET देखना शुरू किया तो इमरान खान साहब रिटायर हो रहे थे। 92 वर्ल्ड कप के टाइम पे मैं 11 साल का था और मेरा बड़ा भाई CRICKET देखता था और एक ही चैनल आता था तो वो चल रहा था। तो उस दौर से लेके बाद में वसीम वकार का युग पैरेलल शुरू हुआ। हमने मुश्ताक अहमद और सकलैन मुश्ताक को देखा, शोएब अख्तर को देखा, आप लोगों ने भी देखा होगा। तो उस टाइम वो टीम ऐसी थी जो मतलब जिसको हराना एक चुनौती होती थी, और अब बांग्लादेश उनके घर में जाके हरा रही है। और मैं चीज़ों को देखता हूँ बड़े पर्सपेक्टिव से, you know as a commentator में ये ये मैंने खुद को सिखाया है, हमारे सीनियर्स ने भी सिखाया है कि चीज़ों को देखने के दो पर्सपेक्टिव रखो, एक ऑब्जेक्टिव एक सब्जेक्टिव। जब हम सब्जेक्टिवली देखते हैं ना तो कहानी बड़ी क्लियर समझ में आती है। हर्षा भोगले साहब ने एक बार ये कहा था कि कोई देश एज अ कंट्री क्या कर रहा है उसको जानने के लिए उसकी CRICKET का हाल देख लो, और उस देश की CRICKET किस स्थिति में है ये पता करने के लिए देश का हाल देख लो। दोनों पैरेलल चलेंगे by and large. Bharat cricket की बहुत बड़ी शक्ति है, भारत एज अ कंट्री दुनिया की बहुत बड़ी महाशक्ति है। पाकिस्तान एज अ CRICKET हमने देख लिया, पाकिस्तान एज अ कंट्री कहां खड़ा है। रोज उनको चाइना से फाइनेंशियल मदद मिलेगी तो उनके घरों में चूल्हा जलेगा, विच इज सैड. नहीं होना चाहिए, हमारा पड़ोसी है वो देश, अगर अशांत होगा तो आग हमारे पड़ोस में ही लगी हुई है, विच इज सैड. अब आपकी प्रायोरिटीज क्या रही हैं, पाकिस्तान की एज अ कंट्री प्रायोरिटी क्या रही है? सिर्फ इंडिया से पंगा लेना, वो करते करते आपने खुद को बर्बाद कर लिया।
सही बात है।
जब देश एज अ कंट्री जब डाउनफॉल में जाएगा तो स्पोर्ट्स तो उसी देश का छोटा सा हिस्सा है। Bharat as a country grow कर रहा है, Bharat as a cricket playing country, Bharat as an Olympic playing country, Bharat as a sports playing country, Bharat as a scientific development country. दुनिया की कितनी बड़ी बड़ी कंपनीज, आप जाओ ट्विटर पे पता लगेगा, सारे सीईओज इंडियन हैं।
हाँ जी।
तो हम as a overall country grow किए हैं जिसमें स्पोर्ट्स भी आता है, पाकिस्तान एज अ कंट्री नीचे आया है जिसमें स्पोर्ट्स भी आता है।
लास्ट रिएक्शन है, ये जो कंपैरिजन होता है बाबर और VIRAT का, कोई कंपैरिजन है?
इंटरव्यू खत्म, there is no comparison.
Babar की कहीं पर कोई परफॉर्मेंस नहीं है, चाहे आप T20 WORLD CUP उठा लें, ओडीआई वर्ल्ड कप उठा लें, और VIRAT हमेशा चाहे बड़ा मैच हो चाहे कहीं पर भी हो,
मैं यही तो पूछ रहा हूं, ये सवाल पूछ क्यों रहे हो मेरे से? ये कोई सवाल ही नहीं है। आप, आप मुझसे VIRAT और सचिन के बारे में पूछे, दोनों को मैंने अपनी आंखों के सामने खेलते देखा है, दोनों के मैचेस पे कमेंट्री की है, तो मैं सोचूंगा यार सचिन तेंदुलकर साहब और VIRAT KOHLI साहब, दो मिनट लगेंगे और फिर मैं डिप्लोमेटिक आंसर देके निकल जाऊंगा क्योंकि दो ग्रेड्स हैं।
हाँ। हाँ।
Interview over, there is no comparison. <laughs> Babar Pakistan के लिए ठीक है, उनका एक फेज था, उनका शबाब था, but there is no comparison.
शबाब खत्म हो गया अब।
शबाब खत्म हो गया। हम छोड़ते नहीं हैं, हम उनके फैंस भी नहीं छोड़ते हैं। हम क्यूट हैं तो वो क्यू, क्यूट प्रो मैक्स में हैं। वो मोमबत्ती बुझ गई, लौ जल गई, वो अभी भी उससे रोशनी की उम्मीद ढूंढ रहे हैं। छोड़ दीजिए बाबर को।
मैं ये कह रहा हूँ कि चैंपियंस ट्रॉफी को लेके भी चर्चा, चैंपियंस ट्रॉफी 2025 पाकिस्तान होस्ट है, क्या भारतीय टीम पाकिस्तान जाएगी? सीधा सवाल, क्या भारतीय टीम पाकिस्तान जाएगी?
जो सरकार का फैसला होगा हमें साथ खड़ा होना होगा। अगर चैंपियंस ट्रॉफी वहीं हो रही है फाइनल, उसमें कोई चेंज नहीं है, और अगर हमारी होम मिनिस्ट्री को लगता है कि प्लेयर्स की सेफ्टी रिस्क में है, that is bigger than any any trophy, क्योंकि उससे बड़ा कुछ भी नहीं है।
No doubt.
श्रीलंका के साथ जो एक डेकेड पहले हुआ तो हम सबने देखा है। And let's face it, Pakistan बहुत सेफ मुल्क नहीं है। और एक होता है threat perception, security risk. Bangladesh के लिए, इंग्लैंड के लिए सिक्योरिटी रिस्क जो वहां पे है और जो भारत के लिए, उसमें फर्क होगा, तो let the authorities take the call.
जमीन आसमान का फर्क।
हमारे पास एजेंसीज हैं, बड़ी काबिल एजेंसीज हैं जो थ्रेट परसेप्शन ढूंढती हैं। अगर उन्हें लगता है कि जाना वहां सेफ है, बिल्कुल जाना चाहिए। अगर वो डिसाइड करते हैं कि नहीं, खिलाड़ियों की जिंदगी रिस्क पे है और वो डिसाइड करते हैं नहीं जाना है, तो नहीं जाना चाहिए। हमें सरकार को बैक करना चाहिए इस पर।
सर एक और चीज़ है कि VIRAT KOHLI को लेके भी बात कर लेते हैं ज़रा थोड़ी सी, क्योंकि धोनी को लेके तो हमने ऑब्वियसली बात करी और धोनी की बात होती है तो VIRAT की बात होती है, धोनी VIRAT साथ साथ चले, वो माही राट की जोड़ी। VIRAT KOHLI को लेके रिसेंटली बहुत सारी अलग अलग स्टेटमेंट्स आई। कुछ लोग कहते हैं कि VIRAT KOHLI मतलब पहले वो चीकू थे पर अब वो बहुत VIRAT बन गए। मतलब बेसिकली ये बात होती है कि VIRAT KOHLI का नेचर चेंज हो गया जब फेम मिल गया, पावर मिल गई। बहुत सारे एक्स क्रिकेटर्स ने ये बातें कही हैं। आप तो VIRAT KOHLI को बहुत सालों से फॉलो कर रहे हो, आप तो कमेंट्री की दुनिया में बहुत टाइम से हो, तो VIRAT KOHLI का नेचर किस तरह का है हमें ये जानना है, क्योंकि बहुत सारे एक्स क्रिकेटर्स ने VIRAT KOHLI को लेके कहा है कि VIRAT KOHLI का नेचर बहुत ज़्यादा बदल गया बाद में।
सी, इसमें भी मैं आपको थर्ड पर्सन पर्सपेक्टिव दे सकता हूँ। मैं अभी VIRAT से मिला नहीं हूँ। एक और चीज़ है, चाहे VIRAT KOHLI हो, चाहे विनेश फोगाट हो, चाहे श्रीजेश हो, कोई भी स्पोर्ट्स पर्सन हो। अब कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जिनके साथ मेरा पर्सनल कनेक्शन बहुत सालों से है, पर जब वो खेलते हैं तो वो पर्सनल कनेक्शन मैं बाहर छोड़ देता हूँ। VIRAT के साथ मेरा पर्सनल कनेक्शन है नहीं, थर्ड पर्सन कनेक्शन है। जिनके साथ फर्स्ट पर्सन कनेक्शन है भी, वो मैं कमेंट्री बॉक्स से बाहर रखता हूँ। अब वो चाहे कोई एक प्लेयर खेल के बाहर किसी पॉलिटिकल रीजन से खबरों में हो, चाहे कोई दूसरा प्लेयर अपने बिहेवियर के करके खबरों में हो, मैंने घोड़े की तरह वो ब्लिंकर्स पहने हुए हैं कि जब उसने इंडिया की जर्सी पहनी तब क्या किया, जब उसने RCB की, पंजाब किंग्स की, पटना पायरेट्स की, बेंगलुरु बुल्स की जर्सी पहनी तो उसने क्या किया। मैं उसकी अचीवमेंट को सेलिब्रेट करूंगा। अगर अर्जुन बबूता का मेडल नहीं आया, वो फोर्थ प्लेस फिनिश किया, अगर मनु भाकर ने दो ब्रॉन्ज लिए और तीसरे ब्रॉन्ज से चूक गई, मैं हर बार उनको सेलिब्रेट करूंगा।
सही बात।
बिहेवियर उनका किसके साथ कैसा है, लेट्स लीव दैट, क्योंकि वो ना मेरा फर्स्ट पर्सन अकाउंट है ना आपका फर्स्ट पर्सन अकाउंट है। और अगर किसी के साथ बिहेवियर चेंज हुआ है तो उसके इतने पर्सपेक्टिव, इतने एस्पेक्ट बन जाएंगे जो हमें मालूम ही नहीं है। वो फिर दोनों को बिठा के बात करवानी पड़ेगी, नहीं तो हम सिर्फ कयास लगा रहे हैं बैठ के। मेरा जो कनेक्शन VIRAT KOHLI के साथ सिर्फ इतना है कि पिछले दो सीजन में जियो सिनेमा के मेरे दोस्तों ने मेरे पंजाबी कमेंट्री के क्लिप उनको सुनाए थे और वो इंजॉय कर रहे थे, वो हंस रहे थे।
हाँ, देखा था हमने वो क्लिप।
उसके लिए VIRAT KOHLI का thank you है, क्योंकि वो दिल से पंजाबी हैं, वो पंजाबी इंजॉय करते हैं। मुझे उन्हें सुपरलेटिव्स देने में मज़ा आता है, उनको पंजाबी सुनने में मज़ा आता है। मेरा ये कनेक्शन है और मैंने वो बड़ा इंजॉय किया है।
नहीं, VIRAT KOHLI ऑब्वियसली जिस हिसाब से आपने बताया भी, हमने देखी थी वो कमेंट्री क्लिप जहाँ पे VIRAT KOHLI बड़ा एंजॉय कर रहे थे उस क्लिप को, क्योंकि पंजाबी कमेंट्री हमने देखी कि इंट्रोड्यूस जब हुई तो बहुत ही फेमस हो गई, लोगों ने बहुत इंजॉय करना शुरू कर दिया।
हम्म।
बट सर, VIRAT KOHLI, ROHIT SHARMA, आखिरी T20 WORLD CUP जो आपका हुआ T20 WORLD CUP 2024, आखिरकार ट्रॉफी उठा ही ली। बट अब ना कंपैरिजन भी हो रहे हैं, क्योंकि ना आप याद करें कि VIRAT KOHLI की जो एक नॉक थी जो 82 not out versus Pakistan, और फिर अब अगर बात कर लें कि इस वर्ल्ड कप के अंदर जो ROHIT SHARMA ने आपका खेली ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट 92 की पारी, आपके लिए दोनों में से कौन सी ज़्यादा बड़ी इनिंग्स है, VIRAT का 82 या रोहित का 92?
हम्म। कोई बड़ा नहीं है यार ये एक चीज़, मतलब अब आप VIRAT रोहित जनरेशन के लोग हो, मैं सचिन और अजहर की जनरेशन का इंसान हूँ। और जब हम तब अखबार पढ़ते थे, मैगजीन्स पढ़ते थे, उसमें तुलना होती थी सचिन और गावस्कर साहब की। फिर जो उनसे भी पुराने वाले जर्नलिस्ट थे जिन्होंने पुराने चीज़ें देखी हैं, हाईलाइट्स देखी हैं चीज़ें, वो सचिन और सर डॉन ब्रैडमैन की तुलना भी करते थे कि सचिन की वो शारजा वाली ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट खेली हुई दो वो डेजर्ट स्टॉर्म इनिंग ज़्यादा बड़ी थी, या अजहर की वो तीन सेंचुरीज करियर में जो लगाई बड़ी थी। आई थिंक कंपैरिजन छोड़ देना चाहिए मुझे, मतलब इस दिस इज वन थिंग जो मैं, दोनों हमारे स्टार हैं यार, दोनों ने अब उस सिचुएशन में क्या किया। आप गावस्कर साहब के टाइम पे पिचेस अनकवर्ड होती थी, हेलमेट नहीं थे, वो सिर्फ एक हेडगियर पहनते थे और ऐसे बॉलर थे जिन्हें यू नो बैट्समैन का खून देखना पसंद आता था।
हाँ जी।
उस जमाने में जो उन्होंने इनिंग्स खेली उसकी हम सचिन की खेली हुई इनिंग्स से तुलना नहीं कर सकते, पर उनके ज़माने में जो मीडिया हाइप थी और सचिन के ज़माने में जो मीडिया हाइप थी, जो VIRAT और रोहित के ज़माने में जो मीडिया हाइप है, यहाँ तो हम सब एक्सपर्ट बने बैठे हैं, फ़ोन पे लेके उनको अपने अपने विचार दे रहे हैं, बहुत फ़र्क है। आई थिंक कंपैरिजन छोड़ देना चाहिए हमें। एज अ फैन, मुझे एज अ कमेंटेटर, हमें सेलिब्रेट करना चाहिए अपने खिलाड़ियों को रादर देन मीन मेक निकालने के। यार ऐसा इसने इसकी इनिंग बड़ी, इसकी इनिंग छोटी, इसने ऐसा क्यों कहा, हम बहुत ज़्यादा डीप चले जाते हैं। Let's celebrate their achievements. Sports क्या सिखाता है हमें? दो चीज़ें सिखाता है। एक है सेलिब्रेशन। विनेश का मेडल नहीं आया, डेढ़ दिन तक सारे देश के सांस रुके रहे, हमारे हलक से नीचे खाना नहीं जा रहा था, कमेंट्री करने में मज़ा नहीं आ रहा था। जब अगले दिन हॉकी का मेडल आया, जज्बात बदल गए। स्पोर्ट्स हमें सेलिब्रेशन सिखाता है, सेलिब्रेट करो लाइफ को। 82 एशियन गेम्स के फाइनल में पाकिस्तान ने हमें हॉकी में हराया था, वो बड़ा फेमस इन फेमस वो फाइनल हुआ था। अगले साल हमने CRICKET का वर्ल्ड कप जीत लिया, नेशन ने सेलिब्रेट किया। CRICKET हमें सेलिब्रेशन सिखाता है। नंबर दो, स्पोर्ट्स हमें सेलिब्रेशन सिखाता है। नंबर दो, स्पोर्ट्स हमें यह सिखाता है कि हर एक सेटबैक के बाद एक कमबैक होगा।
चाहे वो स्पोर्ट्स है चाहे वो पर्सनल लाइफ है, आपकी लाइफ, मेरी लाइफ, आपकी लाइफ, हम सबने सेटबैक देखे हैं और हम सबने बाउंस बैक किया है। तो ये चीज़ें हम स्पोर्ट्स से सीखें और उनको सेलिब्रेट करें रादर देन बहुत डीप जाने के। मैं हमेशा से ये यही करता
अब आपके लिए एक बाउंसर है, ये आपके ऊपर है कि डक करना है आपने, पुल खेलना है।
हूँ।
ROHIT SHARMA, VIRAT KOHLI, HARDIK PANDYA, Jasprit Bumrah, as a commentator perspective अगर आप बताएं कि इंडिया का सबसे बड़ा मैच विनर कौन है इन चार खिलाड़ियों में से, चाहे अक्रॉस ऑल फॉर्मेट जो भी फॉर्मेट्स वो खेलते हैं, सबसे बड़ा मैच विनर कौन है?
मैं हमेशा से बॉलर्स का थोड़ा ज़्यादा फैन रहा हूँ। मेरे लिए सबसे बड़ा जो क्रिकेटर रहा है वो CRICKET के प्रभु हैं सचिन तेंदुलकर। बट कोई भी स्पोर्ट हो, डिफेंडर्स को बड़ा कम क्रेडिट मिलता है। मैं हॉकी कवर करता हूं, श्रीजेश को अब क्रेडिट मिला क्योंकि वो चार ओलंपिक खेल लिए। हरमन को क्रेडिट मिलता है उनके गोल स्कोरिंग एबिलिटीज का, ना कि डिफेंस का। दिलीप टिर्की साहब ने 400 मैच खेले तो उनको वो क्रेडिट मिला। फुटबॉल में आपको मेसी और रोनाल्डो और वो रोनाल्डो और रिवाल रिवाल्डो रोमेरियो याद आएंगे, डिफेंडर कम याद आएंगे। CRICKET में बॉलर हमारे डिफेंडर हैं। Let's give credit to Jasprit Bumrah. यहाँ जो अभी दिल्ली प्रीमियर लीग चल रही है, तो हम जब सारी हम ज्यूरी लोग बैठते हैं player of the match decide करने में, अब ठीक है वहाँ बॉलर ज़्यादा है हमारे कमेंट्री पैनल में, पर मेरा मैं भी पहले देखता हूँ कि किस बॉलर ने किस क्रूशियल मोमेंट पे विकेट लिए हैं, तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे जसप्रीत बुमराह को ज़्यादा क्रेडिट।
हाँ जी।
जसप्रीत बुमराह, रोहित, VIRAT और हार्दिक से,
देखो सबके अपने अपने फेवरेट होते हैं
लेकिन इन चारों में आपने चूज किया जसप्रीत बुमराह को,
क्योंकि उनका क्रेडिट कम मिलता है। ऐसा नहीं है कि रोहित ने मैच नहीं जितवाए, VIRAT ने या हार्दिक ने, हार्दिक इज एन ऑलराउंडर, दोनों तरीके से मैच जितवाए हैं, but Jasprit is a pure bowler. और तीन फॉर्मेट के उस बॉल, अच्छा वो जसप्रीत बुमराह अगर 20 साल पहले पैदा हुए होते ना, तो पहली कोचिंग क्लास से उनको बाहर निकाल दिया जाता कि तुम्हारा कोई एक्शन है ये, भाई तुम तो दो दिन में अपनी बैक इंजर्ड कर लोगे। और संजना मेरी बड़ी अच्छी बड़ी पुरानी दोस्त है, हमने इवेंट कवर किए हैं, तो जब उनकी बैक सर्जरी हुई थी मैंने वो वाकया उनसे पूछा था। वो न्यूजीलैंड अपनी मम्मी के साथ जाते हैं। इमेजिन एक बॉलर के लिए जब आपको क्रेडिट नहीं मिलते, आपकी लाइफ थ्रेटनिंग, आप करियर थ्रेटनिंग इंजरीज होती हैं, आप उसको पार करके आते हो, फिर मैच जितवाते हो, और ब्रीफली कैप्टन, I think थोड़ा सा क्रेडिट कम मिलता है, इसलिए मेरा सॉफ्ट, यू नो, जब माँ के दो तीन बेटे होते हैं ना, तो जिस बेटे को बाहर की दुनिया कम क्रेडिट दे वो घर में थोड़ा ज़्यादा उसको प्यार देती है। रोहित ने मैच जितवाए, VIRAT is a legend, no, लोग उस, लोग उनको गोट बोलते हैं। हार्दिक ने दोनों तरीके से मैच जितवाए हैं, पर बुमराह को थोड़ा ज़्यादा क्रेडिट दे देते हैं हम लोग।
इसीलिए VIRAT ने बोल दिया था कि national treasurer,
He is a national treasure, Virat is also a national treasure, Rohit भी हैं। आपने इसीलिए चार नाम लिए क्योंकि चारों के चारों अनमोल रतन है।
अच्छा सर, मैं सबसे पहले यहीं से शुरुआत करूंगा कि भारत सेमीफाइनल जा रहा है, ये जो आपकी आइकॉनिक लाइन और वो जो मोमेंट था, वो क्या हुआ उस मोमेंट पर? ये जो तीन चार ही बोल हैं लेकिन ये पूरे हिंदुस्तान को पसंद आए, हर जगह ये बात जो है वो एक तरीके से you know viral हुई। तो उसके पीछे आपकी क्या सोच थी जब आप कमेंट्री कर रहे थे, जब हम सेमीफाइनल में पहुंचे हॉकी के इस paris olympics में, उसके पीछे का ज़रा बताइए कुछ।
एक ना मुझे अभी इनफैक्ट चीज़ याद आई, क्योंकि अपने मैं आप मुझे फ्लैशबैक में ले गए थे। मैं फाजिलका शहर से बिलोंग करता हूँ जो पंजाब में है, और वहाँ की सबसे आइकॉनिक चीज़ है वहाँ का घंटाघर। It's very tall, बहुत बड़ा घंटाघर है। उसमें बहुत बड़ी बड़ी घड़ियाँ लगी होती हैं, चार दिशाओं में चार घड़ियाँ हैं। घड़ियों में बड़ी बड़ी सुइयाँ होती हैं, कांटे। उसके ऊपर कबूतर आके बैठ जाते हैं कई बार उड़ते उड़ते। वो घड़ी चलने लगती है, सुई मूव करने लगती है। कबूतर को भ्रम होने लगता है कि अरे इसको तो मैं चला रहा हूँ, मैं बैठा हूँ इसलिए घड़ी चल रही है। मुझे वो भ्रम नहीं है कि मैंने वो मोमेंट क्रिएट किया था, मैं वो कबूतर नहीं हूँ। और I think किसी कमेंटेटर को ये भ्रम नहीं होना चाहिए कि उसने मोमेंट क्रिएट किया था। मैं उस समय सिर्फ उस मोमेंट का साक्षी था, जैसे आप थे, जैसे आप थे। फ़र्क इतना था कि आप शायद Sportsyaari के स्टूडियो में होंगे या अपने घर में होंगे, शो देखने वाले अपने घर में, ऑफिस में, दुकान में, दोस्तों के साथ कहीं बैठे होंगे। मैं कमेंट्री बॉक्स में बैठा था और मेरे हाथ में माइक्रोफोन था, बस इतना फ़र्क है। उस टाइम आपके और आपके सारे ऑडियंस के मन के जो विचार थे, डिट्टो कॉपी पेस्ट मेरे थे। फ़र्क यह है कि मैं, मेरी खुशकिस्मती थी कि मैं वो मोमेंट को, मेरे पास माइक था और मैं उस मोमेंट को कॉल कर रहा था। और इस पंक्ति को दोहरा दोहरा के देखिएगा, इसमें कुछ खास नहीं है, it's just a simple statement. हम किसी से पूछेंगे कि यार क्वार्टर फाइनल जीत गया तो भारत कहाँ जा रहा है, तो भारत सेमीफाइनल जा रहा है। तो बड़ी बड़ी साधारण सी पंक्ति है, चार पांच बड़े साधारण से शब्द हैं। उस मोमेंट को, उस मैच को खास बनाया हमारे शेरों ने, क्योंकि you know वो क्रोनोलॉजी अगर आप देखेंगे ना, हॉकी सबसे खास इवेंट क्यों मैं मानता हूँ या जनता इतना क्यों हॉकी को प्यार करती है, क्योंकि इस इवेंट में ना एक या दो दिन में मेडल नहीं आते। आर्चरी में, जेवलिन में, रेसलिंग में दो दिन में आपको मेडल, दो प्लेइंग डेज में मेडल मिल जाता है। हॉकी में आप पूरी ओलंपिक की ड्यूरेशन खेलते हैं, ये पंद्रह दिन चलने वाला इवेंट है। पहला मैच हमने न्यूजीलैंड से खेला, दो दो की बराबरी हो रही थी, लास्ट में हरमन ने जितवाया।
फिफ्टी नाइन्थ मिनट पे वो गोल हुआ था।
सेकंड मैच हम अर्जेंटीना से हार रहे थे वन जीरो, लास्ट मोमेंट्स में, लास्ट दो मिनट में हरमन ने वो मैच ड्रॉ करवाया। बड़ी एवरेज हमारी परफॉर्मेंस थी। तीसरा मैच आयरलैंड के खिलाफ हम सिर्फ दो शून्य से जीते, हमें चार शून्य से जीते, तो ग्रेजुअली इंप्रूवमेंट हुई। चौथा मैच हमारा आया बेल्जियम के साथ। बेल्जियम ने दो दिन पहले ऑस्ट्रेलिया को छः एक मारा था और शायद ऑस्ट्रेलिया ने छः गोल कभी हारे नहीं, कभी खाए नहीं होंगे।
और उसके बाद वो हमसे खेल रहा था, वहाँ हम एक दो से हारे, बड़ी हार हमें नहीं मिली, परफॉर्मेंस इंप्रूव हुई। मीन वाइल ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को पीट दिया, अब वो ऑस्ट्रेलिया हमारे सामने है, हराया बावन साल में पहली।
हमने ऑस्ट्रेलिया को पहली बार हरा
तो कहानी देखिए कैसे डेवलप हो रही है धीरे धीरे। न्यूजीलैंड से मुश्किल से जीत रहे हैं और ऑस्ट्रेलिया को हरा रहे हैं, तो कहानी धीरे धीरे टीम सीढ़ियां चढ़ रही है। फिर आया क्वार्टर फाइनल, हम पूरे श्योर हैं कि यार ग्रेट ब्रिटेन के पास कोई वर्ल्ड क्लास ड्रैग फ्लिकर नहीं है, निक बैंडूरैक नहीं है, हम पकड़ लेंगे इनको। दूसरे क्वार्टर की शुरुआत में अमित रोहिदास को रेड कार्ड मिल जाता है, and I stick to my words, वो रेड कार्ड नहीं था, बट चलो मिल गया। तीन क्वार्टर्स के लिए हमारा मेन डिफेंडर नहीं है, और मेन डिफेंडर कहाँ? पेनल्टी कॉर्नर के टाइम पे। जब सामने वाली टीम को पीसी मिलता है तो वो बब्बर शेर अमित रोहिदास बॉल के सामने आके अपने शरीर पे बॉल खाता है, गोल नहीं होने देता। उस एक बब्बर शेर के बिना हमारे बाकी बब्बर शेरों ने साठ मिनट निकाले, एक एक का ड्रॉ करवाया था।
नो डाउट
और जैसे ही वो अमित को रेड कार्ड मिला था, मेरे अंदर से आवाज आई कि ये मैच गया। अब उस आवाज को मैंने लफ्जों में नहीं आने दिया, उसको पकड़ लिया अंदर की कोई बात नहीं, अंदर की आवाज अंदर रहने दो, यहाँ काम है पॉजिटिविटी देना लोगों को। पर जब वो साठ मिनट की विसल बजी फाइनल, लास्ट में बॉल थी हार्दिक के पास, और वो हार्दिक ने भी मुझे वो वीडियो भेजा, उसको किसी और ने भेजा, हार्दिक ने मुझे मुझसे शेयर किया। तो वो जस्ट हम डिफेंस कर रहे थे, लास्ट के पाँच सेकंड थे, तो उसमें था अगेन मेरे शब्द थे शाबाश हार्दिक, शाबाश हार्दिक, शाबाश हार्दिक, शाबाश हार्दिक, क्योंकि उसने फाइनली वो मोमेंट बचाया। और जैसी वो फाइनल विसल बजाई, तब मेरे अंदर की आवाज़ चेंज हो गई कि अब हम ये मैच नहीं हार रहे। अगर हमने साठ मिनट अमित के बिना मैच होल्ड कर लिया, शूट ऑफ में श्रीजेश गोल नहीं खाएगा, और उसने दो खाए और दो बचाए।
सही बात।
तो कैसे कहानी आगे बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है। अचानक से ब्रेक आया, अमित रोहिदास बाहर। मुझे नहीं लगता कि पिछले तीस, चालीस, पचास साल में इतनी बड़ी जीत हमें कभी मिली होगी। एक प्लेयर कम के बिना तीन क्वार्टर खेलना, दस प्लेयर के साथ खेलना हाई प्रेशर मैच में, वो मोमेंट हमारे बब्बर शेरों ने क्रिएट किया था।
दस प्लेयर्स के साथ बेसिकली हम खेला था।
मैं उस मोमेंट का साक्षी था। जो आपके उस टाइम इमोशन रहे होंगे वो सेम मेरे रहे होंगे। और हम रोबोट नहीं, हम इंसान हैं, तो रोबोट का बटन दबा के आप रोक सकते हो। बाई चांस मेरे अंदर बटन नहीं था खुद को रोकने का, मैंने अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस किया जो आप सबकी फीलिंग थी, और मुझे लगता है कि देश के हर एक हॉकी प्रेमी की वो फीलिंग थी जो शायद मेरी ज़बान से निकली है। और मैं खुशकिस्मत मानता हूँ कि लोगों ने उससे खुद को कनेक्ट किया है कि हम भी वही फील कर रहे थे। मुझे लगता है कि अगर वो मैच लोग म्यूट पे भी देखते ना तो भी वो इमोशनल होते, अगर वो मुझे नहीं भी सुनते फिर भी वो इमोशनल होते, क्योंकि वो मैच सबने देखा है, वो वो फीलिंग सबकी थी।
पर सर आपने और ज़्यादा इमोशनल कर दिया, मतलब क्योंकि वो जो आइकॉनिक लाइन्स आई थी ऑब्वियसली लेजेंडरी था, बहुत वायरल हुआ था।
वायरल बहुत हुई वो।
बट ओलंपिक्स में देखो, हॉकी में तो हमने ऑब्वियसली बहुत बेहतर किया है, ये बात तो सच है।
पर एक मेडल जो कहीं ना कहीं वो मन में मलाल है, हर भारतीय के मन में मलाल है, विनेश का मेडल, और सबको वो कहानी जाननी कि एग्जैक्टली था क्या, क्योंकि बहुत लोगों के मन में डाउट्स था कि वहाँ पे गलती किसकी तरफ से हुई है, क्योंकि विनेश को लेके वहाँ पे बातें आई कि वेट जो था वो ऊपर हो गया था, इस वजह से वो डिस्क्वालीफाई हो गई, फिर उसके बाद वो गोल्ड मेडल मैच तो खेल ही नहीं पाई थी। तो असली सच क्या था पीछे, इसकी बात पूरी है क्या, सब जानना चाहते हैं ये चीज़।
दो चीज़ें हैं। जब ये विनेश वाला किस्सा हुआ, मैं होटल रूम में था, मुझे सुबह मेरे दोस्त का व्हाट्सएप आया, विनेश डिस्क्वालीफाइड। मुझे लगा यार कोई र्यूमर फैला रहा होगा, छोड़ो अभी कल तो खेला है। फिर मैंने टीवी ऑन किया, फिर लैपटॉप खोला और न्यूज़ देखनी शुरू की। वो पूरा दिन, अगला आधा दिन हमारे स्टूडियोज़ में मातम था। हम सारे उस दिन, वो डेढ़ दिन हम लोग रोबोट्स थे, हम काम कर रहे हैं, साक्षी मलिक हमारे साथ थी और मैं साक्षी पे हैरान हो रहा हूँ यार, वो कमेंट्री कर रही है, मैं वो मुझसे जल्दी चलेगी। मैंने मैसेज किया, मैं साक्षी क्या हुआ यार, तो बोली सर मुझे भी समझ नहीं आ रहा, मैं शो करने जा रही हूँ। तो वो चली गई, मैं अपना रेडी होके मैं स्टूडियो पहुँचा और मैं स्टूडियो पहुँचा तो रेसलिंग चल रही थी और साक्षी को मैं सुन रहा था और मैं हैरान हूँ कि साक्षी कैसे कमेंट्री कर पा रही है। अब मेरा विनेश से कोई पर्सनल कनेक्शन नहीं है, मेरा विनेश से वही कनेक्शन है जो श्रीजेश के साथ है, जो स्वप्निल कुसाले के साथ है, वो सब हमारे चैंपियन है। बट साक्षी की तो वो जिगरी दोस्त है। कंफर्म मेडल, गोल्ड मेडल, हम गोल्ड मेडल मान के चल रहे थे क्योंकि वो यूएस की रेसलर के बाउट हमने कवर किए हैं, वो गोल्ड था हमारा। तो साक्षी कैसे कमेंट्री कर पा रही है। साक्षी वापस आई, हिना सिद्धू थी, जुगराज पाजी थे, वीरेन उस दिन नहीं थे, निशा मिलेट थी, हम सारे जितने कमेंटेटर बैठे हैं, डेढ़ दिन हमने रोबोट्स की तरह काम किया है। हम काम कर रहे हैं, अच्छा ही कर रहे थे, बुरा नहीं किया होगा, पर डेढ़ दिन के लिए फीलिंग्स गायब हो गई थी। फीलिंग चेंज हुई अगले दिन शाम को जब हॉकी का ब्रॉन्ज मेडल आया, तब साक्षी भी भागी भागी आई, हम दोनों ने एक दूसरे को गले लगाया। साक्षी के हस्बैंड आए सत्याव्रत, यू नो वो मेडल जो नहीं आया उसका दुख हम, उसका दुख रहेगा, पर उसके ऊपर थोड़ा सा पर्दा पड़ जाता है कि चलो इंडिया का मेडल, क्योंकि वो विनेश का मेडल नहीं आया उसका दुख कभी नहीं जाएगा, लेकिन वो देश का मेडल था। मेडल टैली में इंडिया का नाम लिखा होता है, चलो देश को यहाँ मेडल नहीं मिला, देश को यहाँ मिल गया, थोड़ा सा दुख हल्का हो गया। अब हुआ क्या था, आई होप एक दिन विनेश आए आपके पॉडकास्ट में या मेरे शो में, वो खुद बताएं। अब तक जितनी इन्फॉर्मेशन मिली है हमें, चाहे वो पीटी उषा जी और डॉक्टर साहब ने बताया हो, या जो ओ जी क्यू नाम का जो एनजीओ है वो मैनेज करता है वीरेंद्र रस्कीना भाई का, उन्होंने जो बताया।
हाँ जी।
अब चूंकि मैंने पढ़ाई लिखाई मेडिसिन में की है तो थोड़ी सी अपनी डॉक्टरी की समझ मैंने लगाई। पहला मेरा रिएक्शन ये था कि विनेश का नेचुरल बॉडी वेट है 56-57, हर बॉडी का अपना एक वेट होता है। टोक्यो में जब वो लड़ी थी वो 53 किलोग्राम में लड़ी थी, 4 किलो वेट काट के, जो कि नॉर्मल है। रेसलर अपने नॉर्मल वेट से नीचे में लड़ते हैं ताकि उनको स्ट्रेंथ मिले और कंपटीशन कम मिले। सारी दुनिया में ऐसा होता है। और विनेश ने टोक्यो में बताया था कि जब वो बाउट लड़ रही थी ना, उनकी आंखों के सामने अंधेरा आ रहा था, उन्हें कई बार देखता नहीं था, वो खाली अपनी सिक्स सेंस से लड़ती थी। वो थी 53, अब है वो 50 और उनकी उम्र 3 साल बढ़ गई है, वेट 3 साल कम हुआ है। तो जब उनका पहला बाउट था, जो पहले दिन का बाउट था, सुबह वजन हुआ, वजन था 49,900, यानी रिक्वायरमेंट से सिर्फ 100 ग्राम कम।
हाँ जी,
वो वजन कैसे आया होगा? उन्होंने 3 दिन 4 दिन पहले से पानी पीना कम कर दिया होगा। उसके लिए भी तपस्या सारे रेसलर करते हैं, सारे बॉक्सर करते हैं, सारे वेट लिफ्टर करते हैं, दुनिया भर में करते हैं।
सही बात है, बिल्कुल।
तो पहले दिन 50 लाने के लिए उस चैंपियन ने कितने दिन डिहाइड्रेट किया होगा खुद को, खाना कम खाया होगा। चलो 49,900 आ गया, उसके बाद आपने थोड़ा थोड़ा पानी पिया, इलेक्ट्रोलाइट पिए, सैंडविच खाए, केले खाए। अ, विनय, अ, साक्षी बताती हैं कि आप हनी खाते हो, न्यूटेला खाते हो, ताकि वेट गेन कम हो और एनर्जी ज्यादा मिले। अब think about the body. Brain को, हार्ट को, लीवर को, किडनीज को नहीं पता कि मेरे बाहर की जो बॉडी है उसको बाउट लड़नी है। हमारे वाइटल ऑर्गन्स को ये पता है कि मुझे सर्वाइव करना है। हार्ट को, ब्रेन को, लंग्स को फंक्शन करने के लिए पानी चाहिए। We are 70% water. Vinesh की बॉडी में फैट नहीं है, वो वजन कहां से लूज करेगी? पानी निकलेगा, पानी निकल गया, 49,900 वेट आ गया। जब दोबारा पानी पिया बाउट लड़ने से पहले, तो बॉडी ने वो पानी पकड़ लिया। ब्रेन को सर्वाइव करना है, हार्ट को ब्लड पंप करना है, लंग्स को ऑक्सीजन पंप करनी है। 2 किलो 600 ग्राम उनका वजन बढ़ गया था उसी दिन, जो नॉर्मल है। उसमें से 2 किलो 500 ग्राम कम हुआ, बॉडी गेव अप, बॉडी गेव अप।
सिर्फ 100 ग्राम बचा था।
और डॉक्टर्स ने यह कहा था, जो उनके साथ पर्सनल टीम थी, कि भाई इसके बाद अगर, अगर वो ट्राई करती 100 ग्राम कम हो जाता, बट डॉक्टर्स ने इसलिए रोका, जो मैंने पढ़ा है खबरों में, डॉक्टर्स ने रोका, ये मैंने पढ़ा है, क्यों रोका ये मेरा अपना एजुकेटेड गेस है कि उसके बाद अगर ट्राई करती तो उनकी जान पे बनाती।
ओ।
मेडल से ज्यादा महत्वपूर्ण जान है, आप बॉडी से एक लिमिट से ज्यादा पानी नहीं निकाल सकते। इमेजिन पहले दिन उन्होंने सिर्फ 100 ग्राम नीचे था वजन उनका, 49,900 था, फिर 3 बाउट लड़ी है, एक बाउट लड़के शरीर की जान निकल जाती है, 3 बाउट लड़ी है। और पहली बाउट याद है आपको किसके साथ थी? यूई सुसाकी, जो जिंदगी में कभी हारी नहीं है, फर्स्ट सीड लास्ट 10 सेकंड में हराया। तो कितनी जान निकल गई बॉडी से। तो उसके बाद बॉडी को अपनी जान प्यारी है। जो ये मेरा अपना as a doctor educated guess है कि बॉडी ने पानी रिलीज करने से मना कर दिया, पानी निकलेगा कहां से, है ही नहीं और पानी बॉडी में। तो वो दुख है। अब वो मेडल जो नहीं आता, तो जितने चाहे हम मेडल दे दें, पैसे दे दें, वो सम्मान है, वो सम्मान की हकदार हैं, जितना सम्मान कर लें कम है, पर वो जख्म इत-, you know, भर भर के भर भर के इतना रह जाएगा, रहेगा जरूर।
वो हमेशा दिल में एक रहेगा।
ओलंपिक के मेडल को कोई चीज़ रिप्लेस नहीं कर सकती। और वो जैसे अश्वत्थामा के वो जख्म था ना, जो भगवान कृष्ण ने उनकी वो मणि निकाल ली थी, वो हर एक भारतीय के मन में रहेगा, क्योंकि वो विनेश का नहीं, वो देश का मेडल था जो नहीं आया।
अच्छा सर, एक और इवेंट था जिसमें मलाल रहा है, बैडमिंटन। इस बार अगर आप देखें लक्ष्य सेन, एच एस प्रणॉय, चिराग सात्विक, इन सबसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी और परफॉर्मेंस भी उस तरीके से जा रही थी।
हम्म।
आप देख लीजिए लक्ष्य की परफॉर्मेंस की बात कर लीजिए, वो तो बाद में एच एस प्रणॉय और लक्ष्य आपस में आमने सामने हो गए, लेकिन बैडमिंटन वो इवेंट था जिसमें सबको होप थी। इस बार परफॉर्मेंस भी अच्छी कर रहे थे हमारे सारे प्लेयर्स, लेकिन कोई भी मेडल नहीं आ पाया, एक भी मेडल हम बैडमिंटन में नहीं लेके आ पाए। और उसके बाद प्रकाश पादुकोण बोलते हैं कि अब इट्स हाई टाइम कि प्लेयर्स को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। आपके लिए फेडरेशन सारी चीज़ें कर रही है, गवर्नमेंट आपको सपोर्ट कर रही है। सो do you think कि जो एक बात बोली जाती है कि इंडिया में सपोर्ट नहीं है, फेडरेशन सपोर्ट नहीं करती, गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं करती, तो इस बार तो इस परफॉर्मेंस के बाद वहाँ पर सीधे कोच ने बोल दिया कि भाई ये तो अब प्लेयर्स की जिम्मेदारी है, अब सब कुछ आपके लिए हो रहा है, तो कहाँ कमी रह गई?
हम्म।
क्योंकि हम जब देख रहे थे तो बैडमिंटन में कोई तो एक मेडल लेके आ सकता था, चाहे आप डबल्स में लाए या लक्ष्य जिस तरीके की परफॉर्मेंस दे रहे थे।
बैडमिंटन में जो रियलिस्टिक उम्मीद थी वो थी साची से, सात्विक चिराग से थी। सिंधु ने काफ़ी टाइम से कुछ बहुत बड़े लेवल पे खेला नहीं है, इंजरी से वो जूझी हैं, बट हमारा सपोर्ट था, इच्छा थी कि यार तीन इंडिविजुअल मेडल जीतने वाली वो पहली प्लेयर बने। बट जो पिछले कुछ महीने उनके साथ पिछले एक दो सालों में जो इंजरीज और बाकी चीज़ें रही हैं, चलो हम रियलिस्टिकली नहीं मान रहे थे, अंदर से होप थी। सात्विक चिराग से सबसे बड़ी हमारी होप थी। लक्ष्य ने होप जगा दी जब उन्होंने आ, आ, हमारे वो जोनाथन क्रिस्टी को हराया था। उनसे ऐसा नहीं था कि सेमीफाइनल पहुंच जाएंगे, उन्होंने प्लेजेंट सरप्राइज दिया। तो इस चीज को अगर आप दूसरे एंगल से देखोगे, बिल्कुल न्यूट्रल होके, अब as an Indian, as a commentator, as an as a sports fan, तो हम यही कहेंगे यार सारे लोग मेडल लेके आए, पर रियलिस्टिकली में था कि अगर सेमीफाइनल चलेगा तो बहुत बड़ी बात है। पर चूंकि आपने जोनाथन क्रिस्टी को हरा दिया तो आपसे उम्मीदें बहुत बढ़ गई। अब वो एक चीज़ है, लेकिन जब आप सेमीफाइनल पहुंच गए हैं, अच्छा परफॉर्म करके पहुंचे हैं, तो फाइनल जाना चाहिए। और वहां एक टाइम आप लीड में थे, विक्टर एक्सेलसन के खिलाफ अगर आप लीड में हैं तो ये मौके आपको ज़्यादा मिलते नहीं हैं।
उसको आपने पहले भी हराया था, कुछ ऐसा था जहाँ पर,
करेक्ट। लेकिन सी एक चीज़ होती है, वो है बिग मैच टेम्परामेंट।
हाँ
लक्ष्य का पहला ओलंपिक है, विक्टर एक्सेलसन मतलब उनकी अचीवमेंट की हम लिस्ट बना सकते हैं।
सही बात है।
यहाँ बिग मैच टेम्परामेंट आता है। अब ये कोई एक्सक्यूज नहीं है कि आप सिर्फ 22 साल के हो, पहला ओलंपिक खेल रहे हो। चाइना के, कोरिया के प्लेयर आके 19 साल की उम्र में ओलंपिक मेडल जीत के रिटायर भी हो जाते हैं। वो कहते हैं कि कोरिया के लिए ओलंपिक में आर्चरी मेडल जीतना आसान है, कोरिया में क्वालिफाई होना ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि कोरिया में आपको इतना कंपटीशन मिल जाता है कि अगर आपने कोरिया में क्वालिफाई कर लिया ओलंपिक मेडल जीत जाओगे। तो एक बिग मैच टेम्परामेंट है, उस पर कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन ये भी चीज़ है जो पादुकोण साहब अगर कुछ कह रहे हैं तो उसको ध्यान से सुनना चाहिए।
उन्होंने बड़ा सीरियसली बोला था।
सीरियसली बोला, और वो he is a serious man, he is a no nonsense man. मैंने आज तक उनसे कभी कोई गलत चीज़ सीखी नहीं, और वो पहले, पहले सुपरस्टार बैडमिंटन प्लेयर थे हमारे लिए, तो वो जो कहते हैं उसमें वजन है। और उसके कुछ दिन बाद सेम चीज़ लक्ष्य ने एक्सेप्ट की है, एंड I am glad. और उनके साथ वो ट्रेन कर रहे हैं, उत्तराखंड से आए, ओजीक्यू ने उनको अडॉप्ट किया, प्रकाश पादुकोण साहब के यहाँ ट्रेन कर रहे हैं। अर्जुन की खूबसूरती इसमें भी है कि वो अर्जुन है, अर्जुन की खूबसूरती इसमें भी है कि वो द्रोणाचार्य को अभी भी अपना गुरु मानता है, चाहे वो सामने खड़े हों। और यहाँ तो द्रोणाचार्य सामने नहीं है, उसके, उसके साथ में है। द्रोणाचार्य ने दो कटु शब्द बोल दिए, लक्ष्य ने उन्हें अपनी स्ट्राइड में लिया कि मैं इनके साथ रहूंगा, कोच साहब ने जो कहा है वो सही है। क्योंकि इवन ब्रॉन्ज मेडल मैच में आप लीड कर रहे थे, तो वहां आता है आपका बिग मैच टेम्परामेंट। अब वो चीज़ें धीरे धीरे भी आती हैं। वो चीज़ ऐसी भी है कि अगर आप उस समय अपने दिमाग को ठंडा रखते, क्योंकि वो मोमेंट जो है चार साल बाद हो सकता है आए, हो सकता है ना आए, वो आ गया था, उसे सहेज के पकड़ के रखना था। हॉकी टीम के लिए ऐसे मोमेंट पिछली बार भी आए थे, इस बार भी आए थे। बहुत सारे स्पोर्ट्स की मिसाल दे सकते हैं, क्योंकि यहां तो आपको एक दूसरे के खिलाफ खेलना है, ये नीरज नहीं है कि आपको दूसरे ने बीट कर दिया, वहां आप दूसरे को हरा नहीं सकते, वहां खुद को हराना है, यहां तो दूसरे को हराना था। तो काफी हद तक प्रकाश साहब की बात सही है, एंड I am glad कि लक्ष्य ने इस बात को पॉजिटिव लिया है। और इस बात में कोई शक नहीं है कि अब टॉप लेवल पे भारत में फैसिलिटीज़ की, पैसे की, ट्रेनिंग की, कोचिंग की कोई कमी नहीं है। सरकार जम के पैसा दे रही है। कोई भी इंसान थोड़ा सा इंटरनेट पे जाके सर्च कर ले टॉप्स स्कीम,
नहीं, ये बड़ा आसान है, लोग बोल देते हैं कि यार फैसिलिटीज़ नहीं और ये सारी चीज़ें नहीं।
टॉप लेवल पे कोई कमी नहीं है। टॉप लेवल पे हॉकी के बैक टू बैक दो ओलंपिक मेडल आना इस बात का स्पष्ट परिणाम है। वो क्या बोलते हैं, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, प्रत्यक्ष को प्रमाण के जरूरत। हॉकी के दो मेडल आना, और आप ये दो टीम्स देख लो, आपको धनराज पिल्ले के लेवल का, आपको, अ, मोहम्मद शाहिद के लेवल का, आपको बलबीर सिंह साहब के लेवल के उतने बड़े बड़े लेजेंड लेजेंड प्लेयर बहुत नहीं मिलेंगे। श्रीजेश है, हरमन है, लेकिन ये अभी भी जो चलो श्रीजेश हैं, उनको मैं खुद स्वीकार करता हूँ कि वो धनराज पिल्ले, शाहिद साहब के लेवल के हैं, पर वो गोल बचाते हैं। फॉरवर्ड लाइन देख लो, हमारे फॉरवर्ड्स ने कितने गोल किए, हरमन ने ज़्यादा गोल किए, बट सिंगल हैंडेडली मैच जिताने वाले प्लेयर बहुत कम है। हरमन है, श्रीजेश है, आगे बहुत ज़्यादा प्लेयर नहीं है, फिर भी टीम दो मेडल लेके आई है क्योंकि फैसिलिटीज़ आपको टॉप लेवल पे मिल रही है। उस लेवल पे अभी हम ये नहीं कह सकते कि आपको सुविधाएं नहीं मिल रही।
नहीं, ऑब्वियसली सर उम्मीद करते हैं कि आगे और बेहतर करें हम ओलंपिक्स के अंदर। पंजाबी कमेंट्री आपकी आइकॉनिक है, हमारे दर्शकों के लिए कोई मैसेज पंजाबी में, पंजाबी में हमारे दर्शकों के लिए कुछ मैसेज।
ਬਈ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ CRICKET ਦੇਖੋ, ਭਾਵੇਂ ਕਬੱਡੀ ਦੇਖੋ, ਹਾਕੀ ਦੇਖੋ, ਓਲੰਪਿਕ ਦੇਖੋ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਨਪਸੰਦ ਟੀਮ ਜਿੱਤਦੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਨਪਸੰਦ ਟੀਮ ਹਾਰਦੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਫੇਵਰੇਟ ਖਿਡਾਰੀ ਚੰਗਾ ਖੇਡਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਖੇਡਦਾ, ਥੋੜਾ ਪਿਆਰ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਨਾ ਦਿਓ ਕਿ ਰੱਬ ਬਣਾ ਦਿਓ, ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਚੜਾ ਦਿਓ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਚੰਗਾ ਨਾ ਖੇਡੇ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਕਰੀਅਰ ਖਤਮ ਹੋ ਜੇ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਸੁੱਟ ਦਿਓ ਉਹਨੂੰ। ਪਿਆਰ ਦਿਓ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਦਿਓ, ਇੱਜ਼ਤ ਦਿਓ, ਦਰਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਦਿਓ। ਔਰ ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਆਪਾਂ CRICKET ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਨਾ ਪਿਆਰ ਹਾਕੀ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰੀਏ, ਉਨਾ ਕਬੱਡੀ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰੀਏ, ਉਨਾ ਜੈਵਲਿਨ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰੀਏ, ਉਨਾ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਆਰਚਰੀ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰੀਏ।
बिल्कुल sir, thank you so much sir हमारे साथ जुड़ने के लिए एंड मज़ा आएगा। उम्मीद करते हैं कि एक बार फिर से हमारी मुलाकात होगी। एंड अभी के लिए फिर आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अभी के लिए हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद।